खबर गोड़ा और गोड़ा के आसपास से है गोड़ा सांसत की पत्नी ने हाई कोड़ में दायर की क्वेसिंग याचिका गोड़ा सांसत डाक्टर निसकान दुवे की पत्नी अनामिका गोड़म ने जारकन हाई कोड़ में क्वेसिंग याचिका दायर की है उन्होंने प्राथमी की हुआ उसमें लगाए गे आरपों को गलत बताते हुए इसे निरस्त करने की मांगी है कहल गाउं में 40 भीट का हस्ताक्चर पत्र गोड़ा सांसत को सोबा भागल पूर एनेच असी पर जाम और ओवरलोडिंग को लेकर अकिल भारती विजाती परिशत की कहल गाउं इकाई द्वारा हस्ताक्चर अभ्यान चलाए गया केंद्रे सनक परिवान एवन राजमार मंत्री नितन गड़गरी को प्रेशीत पत्र पर परिशत कारिकरताओने अभ्यान चलाकर शेक्डो लोगों का हस्ताक्चर कराया करीब 40 फीट लंबे हस्तारादित पत्र को गुरुवार को कारिकरताओने वीवी सयोजक बरी रभी भुशन के नेतितों में गोड़डा सांसन निस्तिकाम दुवे को सौपा सापीन नदी पूल पर बड़े बड़े गड़े से आवागमान में खत्रा पत्रकामा गोड़ा मुख्य मार्ग पर सापीन नदी पर बने पूल की इस्तिती जरजर हो गई है मालुम हो कि वर्षोप पूर बने इस पूल की उपर एक छोर से दुसरे छोर तक बड़े बड़े गड़े हो गए है पूल की उपर कोई वहां संबल कर नहीं चलने पर नदी की नीचे गिरनाता है नदी की उपर बने पूल पर सारे रेलिंग पांस साल पूर ही टूर गई है बता दे कि सापी नदी की उपर से गुजरने वाला हर राजगीर भैवित होकर गुजरता है भू माफिया के खिलाब भीम आर्मी सेना ने संगर्ज का एलान जीले के महागवा अंचल अंतरगत महागवा चोंक में केसर ए हिंद की जमीर पर कबजा करने वाले भू माफिया के खिलाब भीम आर्मी ने संगर्ज का एलान किया है खावर अनुमंडल कर्याले से गोड़ा में बतर नए अनुमंडल पदाधिकारी आईए जिरीतु राज ने अपना पदभर समाल लिया है नीव वर्तमान अनुमंडल पदाधिकारी संजे पीएम कुजुरु ने उन्हें पदभार सोपा इस दोरान दोनों अधिकारियों ने एक दुसरे को गुलजास्ता देकर सुपकामनाय दी कारभार समालने के बाद स्री रुतु राज ने कहा कि शहर की विदी ब्यवस्ता को दुरूस्त करना मेरी पहली पर्थिर्ता होगी रितु राज ने कोरोना को देखते हुए जिले वासियों से अग्रक किया है कि बिना मास के अपने घरों से नहीं निकले साथ ही सोचल डिस्टिसिंग का अनुपालन करें वहान चलाते समय भी मास का परियोग करें अविश्य करें साथ ही ट्रेफिक के नियोमों का अनुपालन करना सुनिचित करें साथ ही दुषकर्म मामले में नावालिक तिसरा आरोपी गिरफ्तार भेजा गया दुम का बाल सुधार गिरी गोड़ा में साथ ही दुषकर्म प्रकरन में पुलिस ने तिसरे दिन तिसरे आरोपी को भी गिरफ्तार कर लिया है गिराप्तार आरोपी नावालिक होने के कारण उसे बाल सुधार गिरी भेजा गया है पुलिस ने गिराप्तार कर कोट के आदेश पर दुम का भेज दिया गया है वहीं गोड़ा बिधायक अमित मंडल के साथ भाजपा परतिन अदे मंडल का सदस्या आश्रम पहुँच कर आवेश्यक जनकारी प्राप्त किया खबर देवगर से लहर जोडी सड़क बनने से देवगर की दूरी जीले से 30 किलूमेटर कम हो जाएगी जारखन परतेश कांग्रेश कमिटी के कारीकारी अध्यक्त सस जामताड़ा बिधायक इरपान अंसारी ने मुकमंत्री हैमन सोरेन से मिलकर जामताड़ा छेतर की तीन महत्तपून पी डवलूडी सड़क की मांगर किया है इन सड़कों में जुम्मन मोर से लोधरिया 14 किलूमेटर सणक लहर जोडी मोर से मूरली पहाड़ी भाया नाराइनपूर 21 किलूमेटर सणक एवन कचरा पहाड़ी मंदीर निर्मल मतो चोक से जामताड़ा सत्पाल भाया बागजोरी अमला चातर 28 किलूमेटर सणक निर्मान की मांग की गई है विधायक ने बताए कि यह तीनों सब्सक्राइब बहुत ही महत्वपुन है कि सीव गंगा में डुपकी लगाते ही होंगे बारा जियोति लिंक के दर्शन बाबा नगरी में हर दिन बड़ी संख्या में सर्दाले वो पुजा आर्चना करने पहुंचते हैं हलांकि लोकडाउन की बज़े से इन दिनों भक्तों का आना जाना लगबग ना के बराबर है जबकि श्रावनी मेला के दोनान लाखों की संख्या में सीव गंग जलापन करने बाबादा पहुंचते हैं यहां आने वाले अमुमन हर सधालू पवित्र शिगोंगा में डूप की लगाना नहीं भूलते हैं यहां असनान करने के बाद बाबा मंदीर में प्रवेश करते हैं आने वाले समय में शिगोंगा भक्तों के लिए केवल आस्था से ही जुड़ा नहीं रहेगा बलकि यहां आने वाले हर सर्दालू को संदरी की सुगत अनुवत्री भी कराये जाएगा शिगोंगा पहुंचते ही सर्दालू को ना केवल बारा ज्योतिलिंग के दर्शन होंगे बलकि उनके बैठने से अस्थान को भी शुकून होगा 12 सितंबर को बिहार और ज्यारकन के हावाई अड़ो की समिक्चा करेंगे हर्दीप सिंग पूरी केंद्रियन नागरी कुटेन मंत्री हर्दीप सिंग पूरी 12 सितंबर 2020 को बिहार और ज्यारकन राजिका दोरा करेंगे वे पहले दर्भंगा और फिर देववर हावाई अड़ा को समिक्षा करेंगे भारते बिवान पत्न प्रादिकरन इन हावाई अड़ों का विकास कर रहा है इस बात की जनकारी नागरी कुड्डेन मंत्राले ने दिया है निगम कर्याले परिसर में बनाया जाएगा पे आईडी निगम छेत्र के स्ट्रीट वेंडरों को प्रधान मंत्री शोव निधी योजना के तहत लोन दिलाने की परकिर्या में काफी तेजी आ गई है निधार्दित लक्षे भी अधिक लोन के लिए इच्चुक स्ट्रीट वेंडरों का आवेधन बिभाग को प्राप्त हो चुका है विभागी अस्तर पर अपना ब्यावसाय फिर से सुरू करने के लिए प्रधान मंत्री शोव निधी योजना से लोन दिनाने के लिए 952 बेंडरों का लख्ष निजादित किया गया था हलांकि विभाग के पास अब तक 1034 ओनलाइन माध्यम से आवेधन प्राप्त हो चुके हैं इसमें से कूल 350 बेंडरों को लोन बिभिन बैंकों के माध्यम से सुकृत किया जा चुका है लोन की राजिका भुगतान UPID के माध्यम से किया जाना है सरकार समय पर कराएं पंचायत चुनाओ जीला मुख्या संकी बैठक गुरुवार को सहर के पंडी सिवराम जाचों के पास हुई बैठक की अध्यचता करते हुए संके जीला ध्यक्ष बवनु पासवा ने कहा कि सरकार पंचायत चुनाओ समय पर कराएं नहीं तो जुनाओ कराने तक सारी सक्ती पंचायत परतिन उत्यों के पास अनने थे पंचायती राज में विकास की निव मुख्या के माध्यम से ही तयार की जाती है लेकिन सक्ती लंबे समय से जब्ध हो जाएगी तो विकास की गदी मंद पड़ जाएगी इस दोरान पंदरवें बित की रासी के खच में अधिकारियों का द्वारा बेवधान उत्पन किया जा रहा है तीरतिये दीन गहन जन स्वास्त सर्वे सब्ता में सर्वेच्छन एवन अनुशरवन करने पहुँचे बिभिन छेतर में पोड़िया हाग सामुदा एक स्वास्त के अंदर के प्रखंड कारेकरम परभंदक अविश्य कुमार ने चल रहे प्रखंड अंतरगत गहन जन स्वास्ता सर्वे का जाएजा लिया एवन आवेश्यक निर्देश दिये ताकि कल से निधादी जगों पर कैम में चिनित जन समूँ पहुँच सके बिपी एम के द्वारा बताया गया कि सर्वक्षन के कारे सहिया एवन सहिया साथी के द्वारा अपने कलस्टर अंतरगत सभी घोरों में सर्वे करना है जिसे 40 साल के उपर के लोगों का लाइन लिस्ट फॉर्मेट तयार कर अपने एनम एवन सी एच ओ के देना सुनेशित करेगी साथी जीला मुख्याले के द्वारा निर्धाजित 11, 12, 13, 14 सितंबर 2020 को कैम आयो जन कर सभी चिनित लोगों का स्वासदास किया जाएगा कैम में समाधिक दूरी एवन निशित मास का परियोग किया जाना आदेशित क्या गया है हम रोज ऐसे ही नियूज लाते रहेंगे तो यदि आपने अभी तक किली नियूज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले फटा फट सब्सक्राइब कर ले साथी बेल आइगन को दबा दे ताकि कोई अपडेट मीस ना हो